अस्सलाम वालेकुम, welcome to instant and classic cooking. आज मैं आपसे शेयर करूंगी मेरे मदर इन लॉ की रेसिपी karela fry. पहले तो ये मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद थे, जब से मैंने इनके हाथ के करेले खाए हैं
तो जब से ये मुझे बहुत पसंद आते हैं तो मैंने सोचा कि ये रेसिपी आपसे भी शेयर कर लेंगे। तो इसको बनाने के लिए हमें चाहिए तीन करेले, वन टीस्पून नमक, वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर। आप करेले को अच्छी तरह से वॉश कर लें और फिर इसको इस तरह से कट कर लें। अब हम इसके अंदर के जो सीड्स होते हैं उसको निकाल देंगे। इसी तरह मैं सारे सीड्स निकाल दूंगी और फिर इसमें से भी हम और एक कट लगा लेंगे। और फिर अब हम इनको छोटे-छोटे पीसेस में कट करेंगे। देखिए, तीन करेले मैंने यहाँ कट कर ली हैं। चलिए इनको फ्राई करेंगे। इस पैन में मैंने लिया है वन फोर्थ कप ऑयल और इन करेलों को इसके अंदर डालेंगे और मीडियम फ्लेम पे इस तरह से हिलाते हुए फ्राई करेंगे। अच्छे से रेड कलर आने तक हम इनको फ्राई करेंगे। ऑलमोस्ट एट टू नाइन मिनट्स लगेंगे इसको फ्राई होने में। जैसे ही karela fry हो जाएगा, एकदम रेड कलर इस तरह से आएगा, तो हम इसका जो एक्सेस ऑयल है वो निकाल देंगे। देखिए, मैंने यहाँ ऑयल निकाल दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर, नमक, हल्दी पाउडर। अब हम इनको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। लाल मिर्च पाउडर को अभी नहीं ऐड करेंगे, पहले इनको अच्छी तरह से मिक्स करके लास्ट में लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। अब मैं ऐड कर रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। यहाँ मैंने फ्लेम को लो कर दिया है। जस्ट वन मिनट तक हम इसी तरह से हिला लेंगे और फिर फ्लेम को ऑफ करके सर्व करेंगे। अभी दाल बनती है तो मैं इनको ज़रूर फ्राई करती हूँ, बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये। इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आपसे मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलें। इसी से ही आपको मेरे नेक्स्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिलेगी। चलिए चलते हैं, फिर एक नई रेसिपी के साथ मिलेंगे इंशाअल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.